नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे Acharya jagendra Mishra चैनल पर। शनिवार के दिन चुपचाप फेंक दे यहाँ सात काली मिर्च, बड़े से बड़ा दुश्मन भी घुटने टेक देगा, दुर्भाग्य होगा दूर, चमकेगी किस्मत। जीवन में कभी-कभी अपने ही शत्रु हो जाते हैं और पड़ोसी तो होते ही हैं। अब ऐसा नहीं है कि हर कोई शत्रु है, अपने भी होते हैं, अच्छे भी होते हैं, पर अधिकतर लोग जलन ही रखते हैं आपके कैरियर से, आपके पर्सनालिटी से, आपके खुशहाल जीवन से। जलने वालों को टॉपिक नहीं चाहिए, बस वो जलते ही रहते हैं। कभी-कभी तो इतना ज़्यादा वो परेशान करते हैं कि आप हार जाते हैं। अब ऐसे में क्या करें कि सब कुछ बेहतर हो जाए, क्या करें कि सब कुछ ठीक हो जाए। आज हम काली मिर्च की बात करेंगे। देखिए, काली मिर्च अगर हम ज्योतिष की माने तो इसी के बहुत सारे प्रयोग किए जाते हैं, टोटके किए जाते हैं। बहुत सिंपल सी चीज़ है, आपके किचन में होगी और अगर भोजन में इसका प्रयोग करें काली मिर्च का तो आपका स्वास्थ्य भी बेहतर होता है, नकारात्मक शक्तियां दूर रहती हैं, घर में शुभ और अच्छे वातावरण का प्रवेश होता है, भाग्य को बदल कर रख देता है ये काली मिर्च। मान मान्यता है कि अगर आप शनिदेव की साढ़े साती या फिर ढैया से परेशान हैं या इनकी महादशा, अंतरदशा, प्रत्यंतर दशा से परेशान हैं तो तब आपको शनिवार के दिन काले कपड़े में काली मिर्च के कुछ दाने और साथ ही कुछ सिक्के और काली उड़द भी आप यानी कि रख लें और काले कपड़े में बांधकर किसी भी आप मंदिर पे, शनि मंदिर पे या फिर आप पीपल वृक्ष के यानी कि नीचे जड़ पे रख दें तो शनिदेव के प्रकोप से मुक्ति मिलती है। तो दोस्तों, ये थे कुछ सिंपल से प्रयोग, आप इन्हें कर सकते हैं। अगर आपके जीवन में रोजी रोजगार की समस्या बढ़ती जा रही है, जीवन में बहुत सारी परेशानियां जिससे आप बाहर नहीं निकल पा रहे हैं और दिन ब दिन उलझते चले जा रहे हैं, किसी न किसी चीज़ में, कभी बीमारियों में, कभी धन की समस्याओं में, कभी न कभी किसी व्यक्ति में पारिवारिक टेंशन, बहुत सारी जीवन की जो टेंशन है उसमें आप फंसे हुए हैं, तब क्या करेंगे? तब आप एक छोटा सा काम करें। शनिवार की रात काली मिर्च के आप यानी कि पांच दाने लेने। अब इनको आप अपने सर से सात बार उल्टे बार के अपने घर से आप बाहर निकलिए और इसको किसी भी चीज़ में रख करके कागज़ वगैरह में आप रख दें और ऐसे स्थान पर खड़े हो जाइए जहां पर चौराहा हो और वहां पर जा करके आपको कोई रोके ना, कोई टोके ना, कोई बोले ना और सुनसान जगह पर ज़्यादा मत जाइएगा। और आप अपना चेहरा, आपका मुख का जो चेहरा है पूर्व दिशा की ओर होना चाहिए, वहीं पर खड़े हो जाइए और एक एक करके आप चार काली मिर्च चार दिशाओं में फेंक दें और पांचवा काली मिर्च आप आसमान की तरफ फेंक दें अपनी मनोकामना बोलते हुए। पीछे मुड़कर मत देखिएगा, आकस्मिक धन का लाभ होगा, जीवन की बहुत सारी परेशानियों से बाहर निकलेंगे।
आज हम आपको शत्रु मुक्ति के लिए एक छोटा सा प्रयोग बताएँगे। बहुत सिंपल सा ये प्रयोग है, आप ज़रूर करिएगा। शत्रु बड़े से बड़ा दुश्मन भी घुटने टेक देगा। दो मिनट में इसका असर देखने को मिलेगा। दोस्तों, आपको करना क्या है, सात काली मिर्च ले लें या फिर जितने शत्रु हैं आप उतने ही काली मिर्च ले लें, लेकिन कम से कम अगर आपके पास एक भी शत्रु है, दो भी शत्रु है तो आप सात काली मिर्च लें, लेकिन सात से ज़्यादा शत्रु हैं तो फिर सात से ज़्यादा आपको काली मिर्च लेनी है। अपने हो या फिर पराए हों, शत्रु तो शत्रु हैं, एक हो या फिर ज़्यादा, सबका नाम ले लीजिए और सात काली मिर्च को लेकर के किसी भारी वस्तु से दबा लीजिएगा। मार्केट में जो पाउडर मिलता है इसका इसका इस्तेमाल मत करिए, आप घर पर लाइए और फिर उसका पाउडर बना लीजिए, महीन कर लीजिए किसी भारी वस्तु से दबा करके। फिर आप क्या करें कि इस काली मिर्च में आप थोड़ा सा गाय का कच्चा दूध मिला करके आप शनिवार के दिन या सोमवार के दिन किसी भी शिवलिंग पर अर्पित कर दें। भगवान से प्रार्थना करें, विशेष लाभ होगा, शत्रुओं से मुक्ति दिलाएंगे, यकीन मानिए शत्रु शांत हो जाएंगे। आप तीन चार शनिवार या सोमवार को करिए, विशेष लाभ होगा। जीवन की जो टेंशन है, परेशानियां हैं, वो दूर हो जाएंगी। एक सिंपल सा प्रयोग और करिए। अगर आपके जीवन में उलझने हैं, आपको लगता है शत्रु बार बार परेशान कर रहे हैं, तब आप सात काली मिर्च लेकर जाइए पीपल के वृक्ष पे और शत्रु का नाम लेकर एक एक करके पीपल वृक्ष की जड़ पे आप फेंक दें, शत्रु शांत हो जाएंगे, घुटनों पर होंगे, बड़े से बड़ा दुश्मन भी घुटने टेक देगा। दो मिनट में इसका असर देखने को मिलेगा। धन संपत्ति व्यापार की उन्नति के लिए और आपको काली मिर्च अपने घर के दरवाजे से भी फेंक दे, या फिर आपके घर में कोई बीमार बच्चा है या कोई भी जिसकी तबीयत खराब है तो अपने घर पर उनके सर से तीन बार उल्टे बार के और अपने मुख्य दरवाजे के बाईं ओर फेंक दें काली मिर्च, तो विशेष लाभ होगा। तो दोस्तों, इस तरह से ये काली मिर्च का प्रयोग जरूर करिए, विशेष लाभदायक रहेगा। कमेंट में लिखेगा जय शनिदेव, साथ ही वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय शनिदेव।